नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम देवराज वासने है और आप सभी का स्वागत है the daily price action show with Chartmojo में। तो दोस्तों, आज के दिन हमने NIFTY को एक गैप डाउन ओपनिंग देते हुए देखा और 15700 के लेवल पे जस्ट हल्का एक टिक नीचे देके ही NIFTY वापस से पूरा रिकवर हो गया। बट अगर हम Bank Nifty देखते हैं, Bank Nifty के अंदर हमें वीकनेस साफ साफ दिखाई दे रही है और उसने गैप फिल कर दिया। Bank Nifty directly gap fill के लेवल पे ओपन हुआ था, that's why it was able to maintain and hold that level. अब दोस्तों, कल के सेशन के अंदर एक्सपायरी है और कल के लिए हमें थोड़ा स्पेसिफिकली लेवल वाइज पे ज़्यादा ध्यान देना होगा। तो दोस्तों, नीचे का लेवल अब मोटा मोटी एक लग रहा है कि ये जो सपोर्ट बना है पंद्रह सात सौ से पंद्रह सिक्स एटी का, ये कल के सेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगा। फिफ्टीन सिक्स एटी टू फिफ्टीन सेवन हंड्रेड ये लेवल के ब्रीच होने पे NIFTY एक अटेम्प्ट मारेगा फॉर फिफ्टीन फाइव सेवेंटी का जो गैप हमें पहले बनते हुए दिखाई दिए थे उसको फिल करने के लिए at this place. Okay, so ये एक अच्छा ट्रेड सेटअप बनेगा। If fifteen six eighty is taken out then we can play for fifteen five seventy. अब दोस्तों, ऊपर के लेवल के लिए जो हम कई वीडियो में बोलते आ रहे हैं, अभी फिफ्टीन नाइन फिफ्टी के ऊपर ही हम कोई पोजीशन सोच सकते हैं, because अगर कल हमें फिफ्टीन नौ सौ पे भी NIFTY ओपन होते हुए दिखाई देगा, बट हमें फिफ्टीन नाइन फिफ्टी का वेट करना होगा, जिससे कि हमको एक क्लियर इंडिकेशन मिले कि bulls are you know able to clear the resistance zone, resistance area. तो दोस्तों, ऊपर के साइड फिफ्टीन नाइन फिफ्टी क्लियर होने के बाद हम अगेन सिक्सटीन वन फिफ्टी का जो गैप फिलिंग वाला लेवल है उसके लिए प्ले आउट करेंगे, और अगर नीचे खुलता है फिफ्टीन सिक्स एटी के, देन डेफिनेटली फिफ्टीन फाइव सेवेंटी का एक टारगेट इसके अंदर बन के आ रहे हैं। अब दोस्तों चलिए Bank Nifty के चार्ट पे चलते हैं। Bank Nifty का अगर हम चार्ट देखते हैं तो यहाँ पे हमें एक राइजिंग चैनल का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है। दिस इज आर्ली चार्ट, मैंने यहाँ पे आर्ली चार्ट लगाया है। तो दोस्तों अगर आप इस पर्टिकुलर फॉर्मेशन पे ध्यान दोगे तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे एक राइजिंग चैनल बन गया है Bank Nifty के अंदर on an smaller time frame. Okay, now what are the important level. यहाँ पे हमें थर्टी थ्री थाउजेंड का जो लेवल है वो काफी एक इंपॉर्टेंट लेवल बनते हुए दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों कल के सेशन में थर्टी थ्री थाउजेंड के नीचे जाते हुए दिखाई दे तो हम ये चैनल के लिए प्ले आउट कर सकते हैं, चैनल ब्रेकडाउन के लिए। और इसके अंदर जो स्विंग लोज हैं Bank Nifty के, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास दो टारगेट निकल के आ रहे हैं, थर्टी टू 650 के एंड देन 32,400 के लेवल पे। तो ये दो टारगेट के लिए प्ले आउट कर सकते हैं अगर हमें 33 के टूटते हुए दिखाई दिया Bank Nifty में, जो कि एक राइजिंग चैनल का ब्रेकडाउन होगा। अप साइड में जो गैप फिलिंग है ओके 33,600, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल बन जाएगा। अगर हम 33,400 पार कर देंगे आज का high, then it will attempt to fill this gap and not only this gap, it will also try to fill 33,800। Okay, but अगर हमें गैप अप ओपनिंग दिखाई देती है Bank Nifty के ऊपर और near 33,500 600 level, then one can avoid. Okay, इससे अच्छा हम NIFTY में फोकस करेंगे। दोस्तों अब हम एक बार डाउ के चार्ट पे अपडेट ले लेते हैं और अगर डाउ का चार्ट देखते हैं हम तो इसमें एक फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन बन के आ रही थी अराउंड 32,100 के आसपास, बट हमें उससे पहले ही डाउ एक रेजिस्टेंस लेता हुआ दिखाई दिया है। अब दोस्तों basically Dow is just following a lower low lower high formation. अब हमें देखना पड़ेगा कि जो प्रीवियस जो लो था इसका स्विंग लो जो कि 29,500 के एरिया में है वो ब्रीच होता है, डेफिनेटली एक शॉर्ट ट्रेड होगा। बट अब यहाँ पे I think so Dow might consolidate. Okay, so let us see. Till now हमें एक न्यूट्रल से संकेत मिल रहे हैं, बट अगर कल आज के दिन ये फॉल दिखाए तो definitely we can see world markets following the Dow. अब एक बार हम क्रूड पे अपडेट ले लेते हैं। क्रूड का अगर हम चार्ट देखते हैं दोस्तों तो यहाँ पे हमें एक पुल बैक जो नजर आ रहा है वो काफी एक शार्प पुल बैक है और ये वन वे हमें 4 दिन से रैली दिखाई दे रही है। दोस्तों फिलहाल 125 to 130 will be the critical region to watch for in crude. ये निकलेगा तो और हमें प्रेशर दिखाई देगा ऑन इक्विटीज। सो दोस्तों फिलहाल के लिए हम एज सच इधर से भी न्यूट्रल टाइप संकेत ही लेंगे। अब दोस्तों मैंने कल के लिए दो शॉर्ट और एक लॉन्ग काउंटर निकाला है। ओके, अगर हम market के ऊपर अगर अभी व्यू बनाना चाहते हैं तो ऑलमोस्ट एक माइल्ड नेगेटिव सा ही है, but we can see some of the heavyweight stocks performing well और ऊपर एक गैप मिला है हमें NIFTY के चार्ट पे, तो हो सकता है उसको फिल करने के लिए एक कोशिश की जाए। तो दोस्तों जो पहला काउंटर है वो है HDFC लाइफ का। अगर आप HDFC लाइफ का चार्ट देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक राइजिंग चैनल फॉर्मेशन दिखाई दे रही है और आज के दिन हमें इसका ब्रेकडाउन भी मिला है। तो दोस्तों कल के सेशन के अंदर अगर हमें 539 के नीचे एक काउंटर जाता हुआ दिखाई दे, then definitely one can take a short side position, जिसमें आप आज जो लेवल पे ये क्लोज हुआ है उसका एज एन एसएल लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसके अंदर जो टारगेट निकल के आ रहे हैं वो पहले टारगेट 525 के लेवल के अराउंड आ रहे हैं और दूसरे 50505 के अराउंड मिल रहे हैं। तो दोस्तों ये जो दो टारगेट है ये हमारे स्विंग लोज हैं। आप देख सकते हो चैनल पे यहाँ पे पहले एक सपोर्ट लिया था इन लोज पे, तो we are counting that as an target levels. और जो हमारा नेक्स्ट काउंटर है जिसके अंदर शॉर्ट साइड का आइडिया हमें मिल रहा है वो है मैरिको, तो दोस्तों मैरिको के अंदर एक राइजिंग चैनल का ब्रेकडाउन मिल गया है हमें, ओके, और उसके बाद हमें इसके अंदर एक पुल बैक भी दिखाई दी है, वो लेवल रिटेस्ट होते हुए दिखाई दिए। बार बार ये काउंटर ये पैटर्न तोड़ने के बाद एक कंसोलिडेशन मोड में चला जाता है। अब अगर कल के दिन हमें ओके 470 का लेवल ब्रेक होते हुए दिखाई दे तो डेफिनेटली हम आज के क्लोजिंग के लेवल का एज एन एसएल लगा के we can initiate and short position for the levels of 460 and 450। ये दो लेवल के लिए हम प्ले आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हमें जो लॉन्ग साइड का जो चार्ट आइडिया है वो है कोरोमंडल इंटरनेशनल। इसमें हमें एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बनते हुए दिखाई दे रहा है। इसके अंदर अगर आप देखें तो इसका price action ये एक स्क्वीज हो रहा है और दोस्तों ये एक वोलेटाइल स्टॉक है, इस वजह से हमें काफी बड़े मूवमेंट दिखाई देते हैं इस काउंटर के अंदर। बट दोस्तों आज के दिन हमें इसके अंदर एक ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है और कल के सेशन में अगर ये 970 के ऊपर जाता हुआ दिखाई दे तो डेफिनेटली हम 985 और 1000 के लेवल के लिए हम प्ले आउट कर सकते हैं। इसमें SL will be our closing basis, जो आज इसमें एसएल विल बी आर जो आज का क्लोज हुआ है वहाँ पे हम एसएल डाल के ये इस लेवल के लिए हम प्ले आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको आज का ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और जिन व्यूअर्स ने अभी तक Chartmojo के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करें। Till then take care and I will meet you in the next episode.